हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम Faaadu quality के American bully dogs लेके आया हूं। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस वीडियो में आप लोगों को German shepherd puppies भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को इन दोनों डॉग्स ब्रीड की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि इनमें से कौन सी डॉग ब्रीड आप लोगों के लिए सही है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों ही American bully फीमेल है और क्वालिटी लाजवाब है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये ब्लू कलर की एक फ्रेश फीमेल है जिसकी ओनर ने फर्स्ट हीट मिस करा दी है, तो बहुत ही जल्दी ये सेकंड हीट पे भी आने वाली है। और इसमें जो सेकंड फीमेल है जिसका कलर व्हाइट एंड ब्लू है, वो एक बार बच्चे दे चुकी है और वो भी बहुत ही जल्दी हीट पे आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे लगाते हैं इन डॉग्स को परचेज करने के लिए तो आपके वो सभी पैसे बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाएंगे। और फ्रेंड्स, एडल्ट डॉग को परचेज करने के काफ़ी सारे फायदे होते हैं। एक तो आप लोग स्टार्टिंग के खर्च से बच जाते हैं जो पपीज पे आप लोगों को करने पड़ते हैं, और दूसरा आप लोगों को डॉग्स की क्वालिटी का पता लग जाता है कि इसकी क्वालिटी कैसी है। वैसे अगर इनके नेचर के बारे में बात करें तो ये दोनों ही फीमेल काफ़ी फ्रेंडली हैं और वैसे भी American bully ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होते। और अगर इनके साइज के बारे में बात करें तो इसमें जो व्हाइट एंड ब्लू फीमेल है वो पॉकेट साइज में है और जो ये ब्लू कलर की फीमेल है ये है लो पॉकेट में। तो इनमें से जो भी आपका फेवरेट साइज है आप लोग उसे परचेज कर सकते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, कल हमने जो गिव अवे किया था उसका विनर है गीता साहू। तो आप मुझे कॉन्टैक्ट करें, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बट अगर आप मुझे कॉन्टैक्ट नहीं कर पाते तो हम लोग इस गिव अवे का दोबारा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इन डॉग्स की एज और प्राइस के बारे में। तो इसमें जो व्हाइट एंड ब्लू कलर की फीमेल है ये बैटमैन ब्लड लाइन से है और इसकी जो एज है वो 19 मंथ हो चुकी है। और उन्होंने जो इसके प्राइस की डिमांड की है वो की 45,000 रुपीज़ यानी 45,000 रुपये। और जो हमारी ये फ्रेश फीमेल है ये मैगी ब्लड लाइन से है और इसकी जो एज है वो 14 मंथ हो चुकी है और उन्होंने जो इसके प्राइस की डिमांड की है वो के 30,000 रुपीज़ यानी 30,000 रुपये। तो गाइस, अगर आप में से जो भी इंटरेस्टेड है इन top quality American bullies को परचेज करने के लिए तो आप लोग डॉग ओनर से बात कर सकते हैं, नंबर आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो गाइस, ये तो इन American bully dogs के बारे में बात। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी दूसरी डॉग ब्रीड के बारे में जो है German shepherd. सो फ्रेंड्स, ये German shepherd puppy सिर्फ फीमेल ही अवेलेबल है और ये मीडियम कोट में है, क्वालिटी वाइज भी काफ़ी अच्छी है। बट अनफॉर्चुनेटली मैं आप लोगों को इनके मदर फादर की फोटोज नहीं दिखा पाऊंगा, उसके लिए आप लोगों को डॉग ओनर से ही डिस्कस करना होगा। तो अगर आप लोग गार्डिंग के पर्पज से कोई डॉग लेना चाहते हैं तो German shepherd आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, आप लोग इन्हें इस वीडियो के थ्रू परचेज कर सकते हैं। तो गाइस, अगर बात करें German shepherd puppies की एज के बारे में तो ये 35 डेज की हो चुकी है और इनकी जो लोकेशन है वो है दिल्ली एनसीआर से। और अगर बात करें इनकी डिलीवरी के बारे में तो ओनर आप लोगों को दिल्ली एनसीआर में डिलीवरी प्रोवाइड करा देंगे, बट उसका आप लोगों को एक्स्ट्रा पे करना होगा। बट अगर आप लोग एक्स्ट्रा पे नहीं करना चाहते तो आप लोगों के पास दूसरा ऑप्शन भी है और वो है डायरेक्ट विजिट करके इन्हें परचेज करना।
तो फाइनली बात करते हैं इन पपीज के प्राइस के बारे में। तो गाइस ये German shepherd सिर्फ फीमेल ही अवेलेबल है और ओनर ने जो इनके प्राइस की डिमांड की है वो के 10,000 रुपीज यानी 10,000 रुपये, और ये प्राइस भी नेगोशिएबल है। इसका मतलब आप लोगों को प्राइस और भी कम देखने को मिल जाएगा। बाकी अब आप लोग मुझे कमेंट्स करके जरूर बताना कि American bully and German shepherd इन दोनों की क्वालिटी और इन दोनों का प्राइस आप लोगों को कैसा लगा। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। जल्दी मिलते हैं हमारी एक और न्यू एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में। सो तब तक के लिए बाय बाय।